जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, फर्स्ट ग्रेड शिक्षक भर्ती को लेकर अब राहत की खबर सी नज़र आ रही है। वहीं बात करें कि फर्स्ट ग्रेड शिक्षक भर्ती की आंसर व रिजल्ट को लेकर अब विद्यार्थियों में कुछ राहत की सी खबर दिखाई देने लगी है। दोस्तों, जो Rpsc द्वारा फर्स्ट ग्रेड शिक्षक भर्ती की एग्ज़ाम कंडक्ट करवाई गई थी दोस्तों, इसकी आंसर को लेकर आपकी कल जारी करने की आशंका है दोस्तों। वहीं बात करें कि इसके अंदर बोनस अंक भी दिया जाएगा क्या, तो दोस्तों आपको बता दूं कि इसके अंदर आठ बोनस अंक मिलने की पूरी पूरी उम्मीद है। वहीं दोस्तों बात करें कि कट ऑफ क्या रहने वाली है, तो कट ऑफ को लेकर बात करें साथियों तो आपको बता दूं कि कट ऑफ इसके अंदर बहुत ही कम रहने वाली है, क्योंकि जो आपकी 11 अक्टूबर और 21 अक्टूबर तक आपकी आयोजित हुई थी एग्ज़ाम, 11 अक्टूबर से 21 अक्टूबर तक Rpsc द्वारा कंडक्ट करवाई गई फर्स्ट ग्रेड शिक्षक भर्ती की एग्ज़ाम, उसके अंदर तिरसठ प्रतिशत ही विद्यार्थियों ने भाग लिया था और विद्यार्थी अनुपस्थित रहे थे। इस कारण जो पेपर का लेवल था वो भी बहुत हाई आया था, इसलिए विद्यार्थियों में से कुछ ही पर्सन कनेक्ट कर पाए। तो दोस्तों इसके अंदर बता दूं कि कट ऑफ भी पेपर के लेवल के हिसाब से बहुत कम रहने वाली है। वहीं बात करें रिजल्ट को लेकर, तो दोस्तों रिजल्ट आपका 22 नवंबर को जारी कर दिया जाएगा। नोटिस के अनुसार Rpsc का नोटिस जारी हुआ है, उसके अनुसार बताया जा रहा है कि 22 अक्टूबर 22 नवंबर को आपका रिजल्ट देखने को मिल सकता है साथियों। तो साथियों ऐसी जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि ऐसी ही न्यूज़ आप लोगों तक पहुंचाता रहूं। जय हिंद, वंदे मातरम।